हेलो, नमस्कार स्टूडेंट, मैं abhishek bhargava, bhargava classes के इस youtube channel में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है छत्तीसगढ़ पटवारी के लिए जो संविधान का हमारे प्रश्न चल रहे थे उसका ये पार्ट टू है, ठीक है। तो इससे पहले हमने पार्ट वन किया हुआ था जिसके अंदर में हमने पच्चीस प्रश्न जो है वो कर लिए थे और इसका पीडीएफ भी आप लोगों को bhargava classes के जो है वो टेलीग्राम ग्रुप में जो है वो दे दिया गया था। तो टेलीग्राम ग्रुप यदि ज्वाइन नहीं किया हो तो टेलीग्राम में जाकर जो है वो bhargava classes को जो है वो आप ज्वाइन कर लीजिए ताकि आप लोगों को ये सारे पीडीएफ वहां पर मिल जाए और आप लोग उसको डाउनलोड कर लें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक बात और कहना चाहूंगा कि यदि अभी तक आप लोगों ने bhargava classes के इस youtube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द जो है वो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन जरूर प्रेस करिए ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। और देखिए पीडीएफ सिर्फ और सिर्फ आपको bhargava classes के जो है टेलीग्राम ग्रुप में ही मिलेगा, बिल्कुल फ्री है ज्वाइन करना, जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज के हमारे जो है वो प्रश्न स्टार्ट करते हैं। ये सारे प्रश्न जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो देखिए इसके अंदर में छब्बीसवां प्रश्न है, क्योंकि पच्चीस प्रश्न तक तो हमने कर लिया था। छब्बीसवां प्रश्न है कि संविधान सभा के सभा ने राष्ट्रगान को कब स्वीकार किया? तो ये आपको बताना है कि संविधान सभा ने राष्ट्रगान को कब स्वीकार किया। तो यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा चौबीस जनवरी सन उन्नीस सौ पचास को जो है वो स्वीकार किया, ठीक है। तो याद रखिएगा। देखिए भारत का राष्ट्रगान जनगण मन है, जो मूलतः बांग्ला भाषा में गुरुदेव रविंद्रनाथ ठाकुर द्वारा लिखा गया था, जिसे भारत सरकार द्वारा चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को राष्ट्रगान के रूप में अंगीकृत किया गया। इसके गायन की अवधि लगभग बावन सेकंड है निर्धारित की गई। गुरुदेव रविंद्रनाथ ठाकुर ने विश्व के एकमात्र व्यक्ति हैं जिनकी रचना को एक से अधिक देशों में राष्ट्रगान का दर्जा प्राप्त है। उनकी दूसरी कविता आमार सोनार बांग्ला, जो आज भी बांग्लादेश में राष्ट्रगान का दर्जा प्राप्त है। तो याद रखिएगा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है वो यहाँ पर डेटा था, ठीक। तो इनको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, कुछ भी पूछा जा सकता है। सत्ताईसवां प्रश्न है कि भारतीय संविधान के किस भाग को उसकी आत्मा की संज्ञा दी गई है? तो ये आप सभी जानते हैं कि उसकी आत्मा कौन सी है, तो उसको कहते हैं हम प्रस्तावना। प्रस्तावना जो है वो भारतीय संविधान के आत्मा के रूप में जानी जाती है, ठीक है। तो याद रखिएगा ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जामों में पूछा गया है। तो भारतीय संविधान में प्रस्तावना का विचार अमेरिका के संविधान से लिया गया था, यह भी आपको याद रखना है। वहीं प्रस्तावना की भाषा को ऑस्ट्रेलियन संविधान से जो है वो लिया गया। प्रस्तावना की शुरुआत हम भारत के लोग से जो है वो शुरू होती है और छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत पर समाप्त होती है। तो याद रखिएगा ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। अट्ठाईसवां प्रश्न है कि भारतीय नागरिकों को प्राप्त मूल अधिकारों की संख्या कितनी है? तो देखिए पहले ये सात हुआ करती थी, लेकिन अभी ये छह है। तो याद रखिएगा यहाँ पर इंपॉर्टेंट है ये छह है, ठीक है। तो देखिए मूल रूप में भारत के संविधान के भाग तीन में सात मौलिक अधिकारों को शामिल किया गया था।
इसमें संपत्ति का अधिकार शामिल था, जिसे चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा हटा दिया गया था। अब केवल छह मौलिक अधिकार हैं, जिसके अंतर्गत में पहला है समता का अधिकार, जिसको अनुच्छेद 14 से 18 तक का होता है। तो याद रखिएगा यहाँ पर जो भी पॉइंट बताए जा रहे हैं। दूसरा स्वतंत्रता का अधिकार, जो कि अनुच्छेद 19 से 22 तक का होता है। शोषण के विरुद्ध अधिकार, जो कि 23 से 24 अनुच्छेद तक होता है। धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, जो कि अनुच्छेद 25 से 28। संस्कृति और शिक्षा संबंधित अधिकार, जो कि 29 और 30। संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जो कि अनुच्छेद 32। तो ये छह जो है वो मूल रूप से अभी शामिल है, ठीक है। तो याद रखिएगा। इसके बाद में उनतीसवां क्वेश्चन है कि संपत्ति का अधिकार को किस संविधान संशोधन के द्वारा हटा दिया गया? तो ये अभी हमने ऊपर आपको बताया कौन से संविधान संशोधन के द्वारा हटा दिया गया था, तो ये चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा हटा दिया गया था। तो याद रखिएगा। तीसरे प्रश्न की तरफ चलिए, मूल अधिकारों का रक्षक किसे कहा जाता है? फंडामेंटल राइट्स प्रोटेक्टर किसे कहा जाता है? तो सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय और वह दोनों या संसद। तो यहाँ पर जो आएगा सी, सी के मतलब है कि सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों जो है वो हमारे मूल अधिकारों का रक्षक, जिसे हम कहते हैं फंडामेंटल राइट्स प्रोटेक्टर, हम किसको कहते हैं? सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय को, ठीक है। तो याद रखिएगा, कोई भी अपने मौलिक अधिकारों को लागू कराने के लिए आर्टिकल 32 में सुप्रीम कोर्ट और आर्टिकल 226 में हाई कोर्ट में रीट जो है वो दायर कर सकता है। आर्टिकल 32 और 226 के अनुसार सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट मूल अधिकारों के प्रोटेक्टर के रूप में जाने जाते हैं। तो ये दोनों पॉइंट भी आप लोगों को क्या करना है, याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो जब भी पीडीएफ डाउनलोड करो तो इसको जरूर याद कर लेना, ठीक है। इकतीसवां प्रश्न है कि किस अनुच्छेद के द्वारा 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए शिक्षा का अधिकार, जिसको हम राइट टू एजुकेशन मूल अधिकार माना गया है, कहते हैं। तो यहाँ पर जो है सही आंसर होगा आपका अनुच्छेद 21 ए, ठीक है। तो याद रखिएगा ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जामों में कई बार पूछे जा चुके हैं, ठीक है। तो जब भी आप ये पीडीएफ डाउनलोड करें तो आईएमपी जो है वो टिक कर लीजिएगा, ठीक है। बत्तीसवां प्रश्न है कि लोक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा किसमें निहित है? तो आपको बताना है कि लोक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा जो है वो किसमें निहित है। तो यहाँ पर ऑप्शन जो दिए गए हैं वो है बी आपका सही होगा। राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अंदर में लोक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा निहित होती है। भारत एक लोक कल्याणकारी देश के रूप में है, तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 ए में अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान है, जो कल्याणकारी राज्य की अवधारणा से प्रेरित है। इसी के साथ ही अनुच्छेद 23 से 24 में वर्णित शोषण के विरुद्ध अधिकार भी लोक कल्याण की भावना से ही प्रेरित है। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखने हैं, ठीक है।
नेक्स्ट प्रश्न है कि संविधान का अनुच्छेद 40, जिसको हम आर्टिकल 40, राज्य को निर्देश देता है कि वह, यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं उसके अनुसार जो है आपका सी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही होगा। ये जो आर्टिकल आपको 40 जो है वो निर्देश देता है कि ग्राम पंचायतों का संगठन करे। तो संविधान का अनुच्छेद 40 क्या कहता है? ग्राम पंचायतों का संगठन करे। देखिए, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 40 ग्राम पंचायत के संगठन से संबंधित है। राज्य ग्राम पंचायतों को व्यवस्थित करने के लिए कदम उठाएगा। यह उन्हें ऐसी शक्तियां और अधिकारों से संपन्न करता है जो उन्हें स्वशासन की इकाइयों के रूप में कार्य करने में सक्षम बनाएगा। तो अनुच्छेद 40 के बारे में याद रखिएगा, ग्राम पंचायतों का संगठन करे। ठीक, ये एग्जाम में क्योंकि पूछा गया है तो ये भी एक आईएमपी हो जाता है इंपॉर्टेंट। ठीक, तो याद रखिएगा इनको भी, जब भी पीडीएफ डाउनलोड करें तो याद कर लीजिएगा। ठीक, चौंतीसवां प्रश्न है कि संविधान में मूल कर्तव्यों को किस समिति की अनुशंसा के आधार पर शामिल किया गया? तो देखिए यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा स्वर्ण सिंह समिति। ठीक है, तो सरदार स्वर्ण सिंह समिति द्वारा, देखिए यहाँ पर नीचे एक्सप्लेन कर देते हैं। तो देखिए सरदार स्वर्ण सिंह समिति इंदिरा गांधी द्वारा आपातकाल के समय में बनाई गई थी। इस समिति का उद्देश्य पिछले अनुभवों के प्रकाश में संविधान में संशोधन और संशोधन की सिफारिश करने के सवाल का अध्ययन करना था। तो ये जो क्वेश्चन है ना, यहां से भी बनता है कि इस समिति को कौन से टाइम पर बनाया गया था? तो इंदिरा गांधी के टाइम पर आपातकाल के समय में बनाया गया था। कौन सी समिति? तो सरदार स्वर्ण सिंह समिति। ठीक, तो याद रखिएगा। देखिए मौलिक कर्तव्य भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन में है, ये सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश के बाद में जोड़े गए थे। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, ये एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न में चलते हैं, भारतीय संघ की शक्ति किसमें निहित है? तो भारतीय संघ की शक्ति जो है वो राष्ट्रपति में निहित होती है। कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो याद कर लीजिएगा। छत्तीसवां प्रश्न है कि राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में शामिल होता है, ये प्रश्न भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो इसके बारे में भी आपको याद करना चाहिए। और राष्ट्रपति के सारे अनुच्छेद में आपको एक बार कम से कम उसको पढ़ना भी जरूरी है, क्योंकि वहां से क्वेश्चन जो है वो अक्सर पूछे जाते हैं, उनकी शक्तियों के बारे में, उनके निर्वाचन के बारे में। ठीक है, तो ये सारा चीज आपको एक बार जरूर पढ़ना चाहिए। तो यहाँ पर जो आएगा सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा कि संसद के दोनों सदन के सदनों के निर्वाचित सदस्य एवं राज्यों के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य जो है वो शामिल होते हैं। ठीक है, सैंतीसवां प्रश्न है कि राष्ट्रपति पद के चुनाव के लिए कौन सी विधि अपनाई जाती है? तो कौन से मेथड जो है वो अपनाए जाते हैं? तो देखिए यहाँ पर जो है वो ये तीनों मेथड जो है वो अपनाए जाते हैं राष्ट्रपति चुनाव के लिए। ठीक है, तो इनको याद कर लीजिएगा। यहाँ पर जो आएगा ये सभी। देखिए राष्ट्रपति का चुनाव या चयन अनुच्छेद 55 के तहत अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के एकल संक्रमणीय मत पद्धति से होता है, जो कि यहाँ पर ऑप्शन में आपको दिख रहा होगा। देखिए, अनुपातिक प्रतिनिधित्व, एकल संक्रमणीय और अप्रत्यक्ष मतदान, मतलब तीनों से ये मिलकर होता है, ठीक, अनुच्छेद 55 के तहत, ठीक, तो ये भी आपको याद रखना है। अड़तीसवां प्रश्न है कि उप राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में शामिल है। देखिए, ये अक्सर एग्जामों में पूछा जाता है, या तो राष्ट्रपति का पूछ लिया जाएगा या फिर आपको उपराष्ट्रपति का पूछ लिया जाएगा, तो आपको दोनों याद रखना है। यहाँ पर जो आएगा ऑप्शन सी, राज्यसभा एवं लोकसभा के सदस्य। उन चालीसवां प्रश्न है कि जम्मू कश्मीर राज्य को किस अनुच्छेद के अंतर्गत विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त था? क्योंकि अब ये था हो गया है क्योंकि वो अनुच्छेद जो है वो अब हटा दिया गया है, तो अनुच्छेद 370 के तहत जो है वो जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त था, ठीक है। देखिए, जम्मू कश्मीर से 5 अगस्त 2019 को धारा 370 जो है वो हटा ली गई थी। निर्मला सीतारमण ने कहा था कि जम्मू कश्मीर में धारा 370 को हटाने के बाद 890 केंद्रीय कानून वहाँ पर लागू हो गए हैं। तो याद रखिएगा ये डेट भी 370 जब हटा था तो। नेक्स्ट प्रश्न है कि पहले वित्त आयोग का गठन उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया, इसके अध्यक्ष थे, तो इसके अध्यक्ष थे केसी नियोगी। याद रखिएगा, ये डेट भी याद रखिएगा, दोनों याद रखना है आपको, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि संसद द्वारा देश में सूचना पाने का अधिकार, मतलब राइट टू इंफॉर्मेशन संबंधित विधेयक कब पारित किया गया? तो ये आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जून 2005 में जो है वो ये पारित किया गया था, ठीक है। देखिए, यहाँ पर जो है वो पारदर्शिता युक्त शासन व्यवस्था एवं भ्रष्टाचार मुक्त समाज बनाने के लिए 12 मई 2005 में सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 जो है संसद में पारित किया गया, जिसे 15 जून 2005 को राष्ट्रपति की अनुमति मिली और अंततः 12 अक्टूबर 2005 को यह पूरे देश में जो है वह लागू किया था। तो यहाँ पर देखिए जून नहीं होगा, ये अक्टूबर होगा, ठीक है। तो याद रखिएगा 2005 तो रहेगा ही रहेगा, ये 12 अक्टूबर यानी अक्टूबर 2005 को ये पूरे देश में जो है वो लागू किया गया था, ठीक है। सॉरी, पारित करने के बारे में पूछ रहा है विधेयक, तो ये आएगा जून में ही, ठीक है। राष्ट्रपति ने जो इसकी अनुमति दी थी। बयालीसवां प्रश्न है कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, इसका मतलब है भारतीय राज्य। यहाँ पर देखिए अच्छे से पढ़िएगा इसको, उसके बाद में किसी निश्चित धर्म का समर्थन नहीं करता है, तो ये ऑप्शन डी जो है इसके अंदर में आ जाएगा। 43 प्रश्न की तरफ चलिए, निम्नलिखित में से कौन सदन का सदस्य हुए बिना इसके अध्यक्ष के रूप में कार्य कर सकता है? तो ये आप सभी जानते हैं कि भारत का उपराष्ट्रपति जो है वह सदन का सदस्य हुए बिना अध्यक्ष के रूप में कार्य कर सकता है। चौवालीसवां प्रश्न है कि उपराष्ट्रपति का चुनाव करने वाली निर्वाचन संस्था के सदस्य होते हैं, तो ये तो आप सभी को मालूम है, मैंने ऊपर आपको बता दिया था कि सदन के दोनों सदस्य, दोनों सदनों के सदस्य, मतलब लोकसभा और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य, ठीक है।
पैंतालीसवां प्रश्न है कि भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति थे, तो ये तो आप सभी को मालूम होगा कि भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे, ठीक है। छियालीसवां प्रश्न है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने की शक्ति प्रदान करता है? तो कौन सा अनुच्छेद जो है वो परामर्श करने की शक्ति प्रदान करता है? तो अनुच्छेद 143, ठीक है, ये जो है वो राष्ट्रपति को उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने की शक्ति प्रदान करता है। तो देखिए, संविधान के अनुच्छेद 143 के अनुसार जब कभी राष्ट्रपति को ऐसा लगे कि विधि मतलब कानून तथा तथ्य से संबंधित कोई ऐसा प्रश्न उठा है अथवा उठने की संभावना है जो सार्वजनिक महत्व का है अथवा जिसकी प्रकृति ऐसी है कि उस पर सर्वोच्च न्यायालय का परामर्श लेना उचित होगा, तो राष्ट्रपति उस पर प्र, उस प्रश्न को सर्वोच्च न्यायालय के सम्मुख परामर्श हेतु भेज सकते हैं, ठीक है। तो ये आप, आपको याद रखना है 143 अनुच्छेद के अनुसार। अड़तालीसवां प्रश्न है कि किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन का तात्पर्य है कि वह राज्य संचालित होता है, तो ये तो बहुत सिंपल है, आप सभी जानते हैं राज्यपाल के द्वारा। उनचासवां प्रश्न आप लोगों के लिए है, तो इसका आंसर जो है वो आप लोगों को नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना, और आप सभी अच्छे से अच्छा कमेंट करते हैं, कोई गलत आंसर कमेंट नहीं करता है, सारे के सारे जो है वो सही आंसर कमेंट करते हैं, तो इस प्रश्न का भी आंसर जो है वो कमेंट कर दीजिएगा। निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन था जिसे भारत के राष्ट्रपति के रूप में निर्विरोध जो है वो चुना गया था? तो बहुत ही आसान है, आराम से जो है आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर पाएंगे, ठीक। पचासवां प्रश्न है कि पंचायती राज की त्रिस्तरीय समिति का गठन किसके द्वारा किया गया था? तो ये आप सभी जानते हैं कि त्रिस्तरीय समिति का गठन जो है वो बलवंत राय मेहता समिति के द्वारा जो है वो किया गया था। तो ये हो गए आपके पार्ट टू खत्म, और आपके टोटल हो गए संविधान के पचास प्रश्न, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। दोनों का पीडीएफ आपको bhargava classes के टेलीग्राम ग्रुप में जो है वो देखने के लिए मिल जाएगा। ग्रुप जो है वो बिल्कुल फ्री है, टेलीग्राम में जाकर ज्वाइन कर लीजिए bhargava classes, वहां पर आपको पीडीएफ मिल जाएगा, उसको डाउनलोड जरूर करिएगा। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक एंड शेयर जरूर करिए, ताकि जल्द से जल्द, जल्दी से जल्दी आप लोगों के लिए वीडियो जो है वो अपलोड किए जाए। जितना अच्छा आपका रिस्पॉन्स होगा उतना अच्छा हमारा रिस्पॉन्स होगा, इसलिए रिस्पॉन्स जरूर करिए, ठीक है। तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जो है वो करते रहिए, ताकि अच्छे से अच्छा रिस्पॉन्स आए और हम ज्यादा से ज्यादा वीडियो आप लोगों के लिए अपलोड कर पाए। तो आज की वीडियो में इतना ही था। जय हिंद, जय भारत।